आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ इस question में देखें हमें क्या बुला है कि Find the smallest 5-digit number which is exactly divisible by 20, 25 and 30 ठीक है तो देखें हमें क्या बुला है कि हमें smallest 5-digit number ढूढना है जो exactly divisible होगा 20, 25 and 30 ठीक है तो देखें हम पहले तो यह लिख लेते कि 5-digit numbers कहां कहां से होते हैं तो देखें 1 यह जो होता है यह 5-digit number smallest number हो जाएगा और यह देखें इधर से लेके biggest 5-digit number क्या होगा 99999 ठीक है तो देखें हमें देखना होगा कि देखें first number जो exactly divisible होगा इन तीनो number से ठीक है जो सबसे पहला 5-digit number होगा जो इन तीनो number से divisible होगा जो कि 20, 25 and 30 है तो वो हमारा smallest number हो जाएगा जो हमें चाहिए ठीक है तो देखें अगर उसे 20, 25 and 30 तीनो number से divisible होना है उस number को जो मतलब यह जो number आएगा तो देखें हम क्या वो लेंगे कि इन तीनों के number के LCM से उसे divisible होना होगा ठीक है तो मैं लिखोंगा कि LCM of 25, 20 and 30 यह find करना है मुझे ठीक है तो देखें 25 क्या होता है 25 होता है 2 into 2, sorry 5 into 5 25 हो जाएगा 5 multiplied by 5 ठीक है और 20 कैसे मिलता है हमें यह मिलता है 2 into 2 यानि 4 multiplied by 5 और 30 देखें कैसे मिलता है 2 into 3 6 into 5 ठीक है तो देखें यहाँ पे मुझे इन तीनों numbers का LCM चाहिए तो देखें अगर हम देखें तो देखें हमें ऐसा number देखना है जिसका multiple क्या हो LCM निकालना है तीनों का तो देखें उसके multiple में क्या होने चाहिए 2 बार 2 आना चाहिए 2 बार 5 आना चाहिए और 1 बार 3 आना चाहिए ठीक है यह कैसे निकाला मैंने तो यह किसे निकाल है क्योंकि देखें हम इसावा पास जो भी नंबर होगा तो लोगा ह्योगा तो अगर फ्यक्ति अगर फाइब गए मध्यूडल हो गया है मतलब हम निकालेंगे कि लिखेंगे LCM of 25, 20 and 30 ये क्या हो जाएगा देखें ये हो जाएगा 5 into 5 into 2 into 2 into 3 तो 5 5s are 25 into 4 into 3 which is 300 ठीक है तो 300 आ गया मुझे LCM of these 3 numbers अब मुझे smallest 5 digit number divisible by 300 निकालना है ठीक है तो देखें 300 से divisible number निकालेंगे तो देखें यहाँ पर अगर मैं देखें तो देखें इसको मैं लिख सकता हूँ 300K is equals to 10,000 ये करने से देखें हम क्या हमें के की value मिलेगी और देखें मैं बुलेंगे के K belongs to integer होना चाहिए ठीक है तो देखें ऐसा मतलब smallest K लेंगे जो ये just thousand से बड़ा होगा तो देखें हम इसको solve करते तो देखें क्या आ जाएगा मतलब जब K जब K is equals to 33 होगा तो 300K की value क्या हो जाएगी ये देखें 300K हो जाएगा 300 multiplied by 33 which is 9,900 और K is equals to 34 में देखें हम तो देखें just बड़ा जब होगा इससे K तो देखें हमें इससे just बड़ा एक number मिलेगा तो देखें हम लिखेंगे 300K इसकी बड़ाब जब K 34 है तो ये होजाएगा 300 into 34 which is 10,200 तो देखें हमें दिख रहा है कि देखें कि मैं बूला था कि K जो हमेशा integer होगा और देखें K 33 के नंबर आ रहा है K 34 के लिए तो हम क्या बूल सकते हैं कि ये जो नंबर है ये smallest नंबर है जो 3 हम मतलब ये तीनों नंबर simultaneously से तीनों नंबर 20, 25 एं 30 से simultaneously divisible है तुबारा आंसर क्या हो जाएगा 10,200 क्लासिक्स से ट्वेल से लेके नीट IIT जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या वाथ्साप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार्सो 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 पर